गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में हम जैन धर्म के कुछ और विश्वास या व्यवहार के बारे में पढ़ते हैं। स्यादवाद अथवा अनेकांतवाद। जैन धर्म का या जैन दर्शन का स्यादवाद अनेकांतवाद पर आधारित है। उनके मत में प्रत्येक वस्तु के अनेक पक्ष होते हैं। महावीर स्वामी का तो ये कहना था कि किसी भी वस्तु का ज्ञान सात प्रकार से किया जा सकता है। यही जैन दर्शन का सप्तयंगी का सिद्धांत अनेकांतवाद अथवा स्यादवाद है। ये सात हैं जैसे है, नहीं है, है और नहीं है, कहा नहीं जा सकता, है किंतु कहा नहीं जा सकता, नहीं है और कहा नहीं जा सकता, है और नहीं है। तो हम किसी भी वस्तु के ये सात पक्ष हैं, किसी भी तथ्य के सात पक्ष महावीर स्वामी ने बताए हैं। यह हो सकता है कि एक व्यक्ति किसी एक स्वरूप को जाने हुए हो और दूसरा किसी दूसरे स्वरूप को, और ऐसा भी हो सकता है कि वक्ता अपने जाने हुए स्वरूप को भी अंश मात्र ही कहे। अलग अलग व्यक्ति किसी भी एक व्यक्ति के स्वरूप को अलग अलग तरह से जाने हुए हो सकते हैं, ये सामान्य रूप से कहा गया है। पांच अणुव्रत। जैन धर्म में पांच अणुव्रतों और सात सील व्रतों का उल्लेख किया गया है। साधु दशा में इसका आचरण व्यापक बन जाता है, तब ये महाव्रत बन जाते हैं, जो निम्नलिखित है। अहिंसा। अहिंसा जैन धर्म के सिद्धांतों का मूल मंत्र है। अहिंसा से आसर आशय है प्राणी मात्र के प्रति दया, समानता और उपकारों की भावना है। सत्य। महावीर स्वामी ने सत्य पर बहुत जोर दिया है, क्योंकि बिना सत्य के अहिंसा का पालन नहीं हो सकता है। अस्तेय। अस्तेय का अर्थ है चोरी नहीं करना। महावीर स्वामी के मत में अस्तेय का बड़ा महत्व था। बिना अनुमति के किसी अन्य की वस्तु का ग्रहण करना चोरी है। अपरिग्रह। अपरिग्रह का अर्थ है संग्रह नहीं करना। किसी भी वस्तु का आवश्यकता से अधिक संचय नहीं करना महावीर स्वामी के मत में अपरिग्रह है। ब्रह्मचार्य। उपयुक्त चारों महाव्रतों की पालना तब तक नहीं की जा सकती जब तक व्यक्ति विषय वासनाओं से दूर नहीं रहता है। इसी कारण महावीर स्वामी ने पार्श्वनाथ के इन चार व्रतों में ब्रह्मचार्य को और जोड़कर इन्हें त्रिरत्नों की प्राप्ति का साधन माना है। ब्रह्मचार्य का अर्थ है मनुष्य को नारी संगति से बचना चाहिए।
अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखना चाहिए और सात्विक भोजन करना चाहिए। सात सील व्रत। जैन धर्म में पाँच व्रतों, महाव्रतों के साथ सात सील व्रतों का भी वर्णन किया गया है। उसमें पहला है दिग्व्रत, अपनी क्रियाओं को कुछ विशेष परिस्थितियों में नियंत्रित रखना। देश व्रत, अपना कार्य कुछ विशिष्ट देशों तक सीमित रखना। अनर्थ दंड व्रत, निष्कारण अपराध का भागी न बनना। सामरिक, अपने ऊपर विचार करने के लिए कुछ समय निश्चित करना। प्रोसवोपवास, मास के दोनों पक्षों की अष्टमी और चतुर्दशी को उपवास करना। उपभोग प्रतिभोग परिमाण, जीवन में प्रतिदिन काम में आने वाली वस्तुओं और पदार्थों को नियमित करना। अतिथि संविभाग, घर आए हुए साधु को भोजन कराने के पश्चात भोजन करना। यह सात सील व्रत बताए गए हैं। अनेकांतवाद, महावीर स्वामी के अनुसार जैन धर्म आत्मा में विश्वास करता है और आत्माएँ अनेक होती है। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो निर्जीव हो या आत्मा से रहित हो। ईश्वर और सृष्टि संबंधी विचार। जैन धर्म ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं रखता। उसके अनुसार संसार ही वास्तविक है और मूलतः इसका कभी विनाश नहीं होता। संसार छह द्रव्यों का समुदाय है: जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल। ये सभी शाश्वत सत्य हैं, नित्य हैं और अनश्वर है। अतः ये सृष्टि भी अनादि और अनंत है।